हमारे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सभी को मेरा नमस्कार। राधे राधे। प्रत्येक वर्ष माघ माह के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि को सकट चौथ का पर्व मनाया जाता है। इस बार सकट चौथ का व्रत उनतीस जनवरी को है। इस खास अवसर पर महिलाएँ अपनी संतान की दीर्घायु और अच्छे स्वास्थ्य के लिए व्रत रखती हैं। सकट चौथ को कई नामों से जाना जाता है, जैसे तिल, तिलकुट, संकटी चतुर्थी, माँ चतुर्थी आदि नामों से जाना जाता है। देखिए, जिस हर बार सकट चौथ होता है, लेकिन जिस बार सकट चौथ सोमवार को पड़ता है, उस सकट चौथ का विशेष महत्व होता है। इस खास अवसर पर महिलाएँ संतान की दीर्घायु के लिए अगर भगवान गणेश से प्रार्थना करती हैं तो बहुत ही अच्छा माना जाता है। जो सोमवार को हमारी सकट चौथ पड़ती है, वो बहुत ही महत्वपूर्ण मानी जाती है। सकट चौथ के दिन भगवान श्री गणेश की पूजा की जाती है। मान्यता है कि इस व्रत को करने से भगवान गणेश जी प्रसन्न होते हैं। इस व्रत से महिलाएँ संतान की दीर्घायु के लिए रखती हैं। इस दौरान व्रत कथा भी पढ़ी जाती है, लेकिन इस सकट चौथ के दिन जैसे सोमवार को पड़ रही है तो आप एक उपाय करिए जिससे आप अपनी सारी मनोकामनाएँ पूर्ण कर सकती हैं। अगर आप सुबह सकट चौथ का व्रत रहे हैं तो गणेश जी के मंत्रों का पाठ करें। पूरे दिन गणेश जी के जितने भी मंत्र हैं उनका पाठ करें और गणेश जी को खुश करने के लिए गणेश जी के तरह तरह के भोग लगाएँ, मोदक का भोग लगाएँ। और इस दिन आपको शाम को जो उपाय है, पाँच दीपक ज़रूर जलाने हैं, जिससे आप अपनी कोई भी मनोकामना हो उसको पूर्ण कर सकते हैं। तो पाँच दीपक आपको तिल के तेल के जलाने हैं। अगर तिल का तेल नहीं है तो आप देसी घी के भी जला सकते हैं और देसी घी के जला रहे हैं तो उसमें आपको थोड़े से काले तिल डालने होंगे। अगर काले तिल नहीं है तो आप सफ़ेद तिल भी डाल सकते हैं। अगर तिल का तेल है तब भी आप उसमें तिल ज़रूर डालें, क्योंकि कहते हैं जितने तिल चटकते हैं उतने ही हमारे गणेश जी संकट दूर करते हैं। तो तिल का बहुत ही अच्छा कारगर उपाय माना जाता है। तो देखिए, पाँच दीपक आप जलाइए, उसमें तिल डालिए, फिर उनका दीपक का रोली से और चावल से अच्छे से तिल डाल के पूजन कीजिए। उसके बाद आपको सबसे पहला दीपक रात को गणेश जी के पास जलाना है। गणेश जी के पास जलाने के बाद एक आपको दीपक शिव जी के मंदिर में जलाना है और एक दीपक आपको अपने गेट के द्वार पर जलाना है माता लक्ष्मी के लिए। आज के दिन देखिए गणेश भगवान की पूजा होती है, भगवान शंकर पार्वती माता की भी पूजा होती है, लेकिन आज के दिन रात को आप आठ से नौ के बीच में या फिर जब हमारे गेट पर कोई नहीं रहता, आप आठ से नौ या फिर थोड़ा लेट भी जला सकते हैं। एक दीपक आप लक्ष्मी जी के लिए ज़रूर जलाएँ। तो देखिए एक दीपक आपको छत पर जलाना है खुले आकाश में। तो एक दीपक का उपाय आपको छत पे जलाना है, लेकिन सारे दीपक को जलाने से पहले हमें गणेश जी का नाम लेना है और लक्ष्मी को जो जी का जो दीपक जलाएँगे वहाँ हमें लक्ष्मी जी का नाम लेना है और एक दीपक जलाएँगे हम अपने घर के मंदिर में। तो यह पांच दीपक आपको रात में सकट चौथ वाले दिन जलानी है गणेश जी का नाम लेके। जो भी आपका काम रुका हुआ है वह कार्य ज़रूर पूर्ण हो जाएगा। तो इस तरीके से पांच दीपक का उपाय आप ज़रूर करें सकट चौथ वाले दिन, क्योंकि देखिए इस बार सकट चौथ सोमवार को पड़ रही है और जो सोमवार को सकट चौथ पड़ती है वो बहुत ही महत्वपूर्ण होती है, बहुत ही शुभ मानी जाती है। तो यह उपाय आप ज़रूर करें। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी ये कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर अवश्य करें। राधे राधे।